धनबात के बल्यापूर कस्याटाड में मंगलवार की रात को एक बारसर से एक युवक एक 17 वर्ष युवक प्रेम प्रसंग के वारदात के वाल से मौत के हत्य चड़ गया जी हाँ ये पूरा मामला बल्यापूर के कस्याटाड का है मंगलवार की रात को 17 वर्षेक युवक को उसके प्रेमिका के परिजनों ने पहले तो किसी बहाने से उन्हें अपने घर पर बुलाया और उसके बाद डीजे की फुल साउंड बजा कर उसकी पीट-पीट कर हत्या कर दी और बाद में उसके मृति शरीर को धनबाद के SNMMCH अस्पतार ने भरती कराया गया और वहीं किसी स्टाफ ने उनके परिजनों को कॉल करके इस पूरी घटना के बारे में बताया जब परिजन वहाँ पहुचे और मिति शरीर को देखा तो साफ तोर पर ये सामित हो रहा था कि उस युवक की पीट-पीट कर हत्या की गई है उसके पैर के नाखोन उख़ए थे शरीर पे कई तरह के दाग लगए थे हला कि जब परिजन वने अस्पिताल वालों से इस पूरे मामले पर पोस्टमॉर्टम करने के लिए और साथी साथ पुलिस वालों से ये आगरह किया कि आप इस पूरे मामले पर F.I.R. दर्श कीजिए तो ये बाते सामने आ रही है कि यहाँ पर पुलिस वालों से उन लोगों से पुलिस वाले यहाँ पर पैसे की डिमांड करे थे लगबख 20 हजार रुपे की मांग की जा रही थी हाला कि इस बात को लेकर काफी बवाल हुआ आज S.N.M.C.H. में जिसके बाद इस पूरे परिजन और इस पूरे लोगों को सवर्थन करने के लिए कई समाद से भी आप पर जोड़े और साधी साधन सराडिल लथाना के कई पुलिस बलके लोग भी यहाँ पर टैनात किये ग पुलिस बात रहा है और दूसरी नमबर बात रहा है कल साथ बजे के घटना है अबहीं दो बज गया है करीब करेव एक डड़ बजे पुलिस आया है बहुत परिसर देने का बाद यहां जो कि पुलिस बात बात रहा है पुलिस आया है अभी तक पोस्टमाटम नहीं हो पाया है अन्नों डेट वोड़ी लाया गया था है हम साथ सनस्ट इसी के दोवारां तर पीर चेस आके रख पिया गया था है बाद में पता चला कि बलियापूर करह का तो जैसे कि आपने सुना कि जमने हम ने कुछ से बाद चित की जो इनकी समर्थन में आये थे तो उन्होंने साफ तौर पर बता कि किस प्रकार से यहां पर पुलिस वालों के द्वारा मनमानी की बाते सामने आ रही थी उन लोगों के द्वारा दज नहीं करा जार था साथी साथ अस्पताल में भी कोई सूथ लेने वाला नहीं था कि आखिर इस प्रकार से लावारिश लाश को लाकर अस्पताल में रखा गया है यानि कि उनका साफ तौर पर कहना है कि अगर इस तरह से लापर वाही बढ़ती जाएगी तो कोई भी किसी की हत्या करके उस अस्पताल में लाकर छोड़ कर और आराम से बाहर जा सकत है कि कैसे 17 वर्ष युवक को केवल प्रेम प्रसंग में पढ़ने के वज़े से उसके प्रेमिका के परिजनों ने इस तरह से पीट-पीट कर उसकी हत्या कर दी यह पूरा मामला अब जाच का विशे बना हुए और देखते कि इस पूरे मामले पर क्या कुछ फैसला लिया ज चाहिए और जो भी दोशी है उन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए अपने स्वयोगी प्रकाश के साथ शांबवी सिंग देन्यूस कोस रहन बाद